हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मार्केट अभी बहुत ज़्यादा वोलेटाइल है। अगर हम पिछले दो दिन की बात करें तो दो दिन पहले मार्केट आपका कहाँ था? मार्केट आपका था 16,000 के लेवल पे, और अभी मार्केट आपका कहाँ पे ट्रेड कर रहा है? अभी मार्केट आपका लगभग 16,400 के करीब ट्रेड कर रहा है, यानी दो दिन में इसने लगभग 400 पॉइंट का मूवमेंट दिखा दिया। अगर हम आज की ही बात करें, यानी अगर हम आज ट्वेंटी थर्ड मई के ही बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं मार्केट आपका कहाँ पे था, 16,200 का लो बनाया था, इसके करीब ही आया था और वापस से ऊपर गया और 16,400 करीब गया, यानी लगभग ये आपका 180 पॉइंट से 200 पॉइंट का मूवमेंट इंट्राडे लेवल पे ही दिखा दिया। तो इस टाइम पे आपको क्या पोजीशंस लेना, इस टाइम पे अगर आप चाहे कॉल ऑप्शंस बाई करो या फिर पुट ऑप्शंस बाई करो, आपका पोजीशंस हमेशा रिस्क पे रहेगा, क्योंकि मार्केट आपका देख सकते हैं गैप अप और गैप डाउन भी ले रहा है कंटिन्यूअसली बेसिस पे। तो अगर आप यहाँ पे ओपन पोजीशंस लेते हो तो यहाँ पे आप पोजीशंस कैरी फॉरवर्ड मत करो, एक आपके पास ऑप्शंस है। लेकिन अगर आपको पैसा बनाना है तो पोजीशंस को कैरी फॉरवर्ड करना ही पड़ेगा। तो वहाँ पे हम क्या प्रेफर करेंगे, वहाँ पे हम हेज पोजीशंस लेंगे और उसको कैरी फॉरवर्ड करेंगे, क्योंकि अगर मेरा हेज पोजीशंस रहेगा तो मार्केट में वॉलेटिलिटी आएगा तो हमें प्रॉफिट देता हुआ दिखेगा। तो हम वैसे हेज पोजीशंस को प्रेफर करेंगे जो मार्केट के वॉलेटिलिटी के साथ साथ हमें प्रॉफिट इंक्रीज करके दे। तो आज मैं आपको इस वीडियो में वही hedging strategy के बारे में बताने जा रहा हूं, जो कि इस मार्केट कंडीशन में जहां पे मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है उसके लिए सूटेबल है। और इससे पहले मैंने hedging strategy के ऊपर दो तीन वीडियो बना रखा है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। और यहाँ पे जो hedging strategy मैं बताने जा रहा हूँ उसका इंप्लीमेंटेशन कहाँ पे करना वो बहुत ज़रूरी है। और इसके साथ साथ वहाँ पे कुछ क्रूशियल इन्फॉर्मेशन मैं प्रोवाइड करूँगा जो कि जनरली लोग नहीं देते कि उसका इस्तेमाल कब करना, कौन से मार्केट में करना और किस पॉइंट पे करना, ये सब आपको सीखना जरूरी है। अगर आप ये सब नहीं सीखेंगे, सिर्फ hedging strategy के बेसिस पे आप कहीं भी ट्रेड नहीं ले सकते हैं, ये भी आपको नुकसान दे सकता है। चलिए hedging strategy के ऊपर बात करते हैं, उससे पहले इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसके ऊपर हम डिस्कस करना चाहेंगे। तो यहाँ पे जो आज मैं आपको hedging strategy बताने जा रहा हूँ उसका नाम है आपका लॉन्ग स्ट्रैंगल। शायद आपने इस hedging strategy के ऊपर पहले ही वीडियो देख रखा होगा या नहीं तो नाम तो ऑलरेडी सुन जरूर रखा होगा, लेकिन सारे लोग इस स्ट्रेटजी में किसके ऊपर फोकस करते हैं? सारे लोग फोकस करते हैं पे ऑफ चार्ट के ऊपर, लेकिन आपको इसके ऊपर फोकस नहीं करना, फोकस करना है इसके इंप्लीमेंटेशन के ऊपर। अगर आप इसको सही तरीके से सही जगह पे इंप्लीमेंट करेंगे तभी आपको प्रॉफिट बना के देगा, पे ऑफ चार्ट आपको प्रॉफिट बना के नहीं देगा। अगर आप इसको गलत जगह पे इंप्लीमेंट करेंगे तो ये आपको hedging strategy होने के बावजूद भी नुकसान दे सकता है। इसलिए इसके इंप्लीमेंटेशन के ऊपर आपको फोकस करना होगा और इस वीडियो में हमारा मेन फोकस रहेगा इंप्लीमेंटेशन के ऊपर ही। साथ ही साथ इस स्ट्रेटजी का इस्तेमाल कब करना वो भी मैं आपको बताने जा रहा हूं, जो कि जनरली लोग नहीं बताते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हमें ब्रेक इवन पॉइंट फाइंड करना रहता है। तो ब्रेक इवन पॉइंट हम कैसे कैलकुलेट करेंगे मैं आपको लाइव चार्ट पे ले जाके सारा कुछ डिटेल से बताऊंगा अभी। सबसे पहले अगर आपको कॉल साइड की तरफ ब्रेक इवन पॉइंट फाइंड करना रहता है तो कॉल का स्ट्राइक प्लस प्रीमियम पेड, यहाँ पे आपको ध्यान देना प्रीमियम पेड सिर्फ आपको कॉल साइड की तरफ भी नहीं होगा, आप पुट साइड की तरफ भी प्रीमियम पेड करें क्योंकि ये हमारा hedging strategy है। तो जो भी आप प्रीमियम पेड करें कॉल या पुट दोनों साइड का, वो यहाँ पे आपका क्या बनेगा ब्रेक इवन पॉइंट। और पुट साइड की तरफ अगर हम बात करें तो पुट का जो भी स्ट्राइक प्राइस है माइनस प्रीमियम पेड, जो भी आप प्रीमियम पेड करेंगे कॉल और पुट दोनों को ऐड करके यहाँ पे होगा। उसके बाद वॉलेटिलिटी क्या है, ये जो hedging strategy है इसमें वॉलेटिलिटी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर मार्केट यहाँ पे वॉलेटाइल रहेगा तो यहाँ पे पोजीशंस को हेल्प करेगा, अल्टीमेटली हमारा पोजीशंस का जो एमटीएम है वो हमें पॉजिटिव में दिखेगा। लेकिन अगर यहाँ पे वॉलेटिलिटी डिक्रीज करेगा तो ये हमारे पोजीशंस को हर्ट करेगा और अल्टीमेटली जो हमारा पोजीशंस है वो हमें निगेटिव में देखने को मिलेगा। उसके साथ साथ इस स्ट्रेटजी में जो सबसे बड़ा दुश्मन है आपका वो है टाइम डीके। अगर टाइम के साथ मार्केट वॉलेटाइल नहीं होता, देख सकते हैं अभी मार्केट आपका वॉलेटाइल है, लेकिन अगर मार्केट का वॉलेटिलिटी खत्म हो गया तो फिर ये स्ट्रेटजी हमें इस्तेमाल नहीं करना। ये स्ट्रेटजी तभी इस्तेमाल करना जब मार्केट आपका वॉलेटाइल हो। तो अगर टाइम पास करता है और मार्केट में वॉलेटिलिटी नहीं आता है, पोजीशंस को हर्ट करेगा, अल्टीमेटली पोजीशंस आपका निगेटिव में आ सकता है। उसके बाद यहाँ पे रिस्क क्या है, रिस्क यहाँ पे काफ़ी लिमिटेड है, यहाँ पे आपको मार्जिन भी काफ़ी कम लगता है। इनफैक्ट यही एक ऐसा hedging strategy जिसमें आप टेन थाउजेंड से कम मार्जिन में ट्रेड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मार्जिन कम लगता है और जितना ही मार्जिन आप यूज़ करोगे वही मार्जिन आपका मैक्सिमम लॉस रहेगा और रिवॉर्ड यहाँ पे अनलिमिटेड है। अगर मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल हो गया तो यहाँ पे आपको अच्छा खासा रिवॉर्ड मिलता हुआ दिख सकता है। चलिए इस स्ट्रेटजी को हम और डिटेल से समझते हैं। जो पॉइंट था हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया, अब हम ऑप्शन चेन पे चलते हैं और इसको डिटेल से समझते हैं, फिर हम इसके पे ऑफ चार्ट को भी ऊपर बात करेंगे। तो इस स्ट्रेटजी के लेके जो भी पॉइंट था हमने डिस्कस कर लिया, अब हम इसके प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन को देखेंगे और उससे पहले हम इस स्ट्रेटजी को अच्छे से समझते हैं, फिर हम इसके पे ऑफ चार्ट के ऊपर भी बात करेंगे। तो चलिए ऑप्शन चेन पे चलते हैं। देख सकते हैं निफ्टी अभी आपका 16,370 के करीब ट्रेड कर रहा है और ये हमारा लाइव मार्केट है। अब यहाँ पे जो हम TRADING STRATEGY का इस्तेमाल कर रहे हैं यानी hedging strategy का इस्तेमाल कर रहे हैं वो है आपका लॉन्ग स्ट्रैंगल। ये हमारा hedging strategy है, इस hedging strategy को हम समझते हैं। तो यहाँ पे लॉन्ग स्ट्रैंगल में क्या होता है, जनरली मार्केट अभी आपका 16,350 के लेवल पे ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम डीप ओटीएम पुट और डीप ओटीएम कॉल ऑप्शंस को बाई करते हैं, यानी out of the money call options और पुट ऑप्शंस को यहाँ पे हम बाई करना प्रेफर करते हैं। तो अभी मार्केट आपका 16,350 के लेवल पे ट्रेड कर रहा है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, 16,100 के पुट ऑप्शंस को बाई करना प्रेफर करेंगे। तो सबसे पहला ये होगा जिसका प्रीमियम है आपका लगभग 73 के करीब, और उसके साथ साथ यहाँ पे हम 16,500 के कॉल ऑप्शंस को भी बाई करना प्रेफर करेंगे जिसका प्रीमियम है आपका लगभग 90 के करीब। तो यहाँ पे हम इन दोनों कॉल ऑप्शंस को बाई करेंगे। उसके बाद क्या होगा, ब्रेक इवन पॉइंट मैंने क्या बोला था कि आपका पुट में put strike price minus premium, यानी यहाँ पे आप कर दीजिए 16,100 माइनस 70 और साथ ही साथ माइनस 92, यानी जो भी आप प्रीमियम पेड कर रहे हैं, प्रीमियम आप दो पेड कर रहे हैं, एक यहाँ पे पे करें, एक यहाँ पे पे करें, तो ये हमारा क्या बन जाएगा, ये हमारा बन जाएगा ब्रेक इवन पॉइंट, यानी लगभग आपका ये हो गया 90 प्लस 70, ये हो गया आपका 160 करीब, तो ये आपका बन जाएगा लगभग 15,930 करीब, ये हमारा ब्रेक इवन पॉइंट बन जाएगा। अगर मार्केट हमारा इसके नीचे जाता है तो यहाँ पे मुझे प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। यहाँ पे थोड़ा सा रफ मैं आपको बता रहा हूँ, फिर मैं आपको पे ऑफ चार्ट पे यही चीज़ क्लैरिटी के साथ बताऊंगा, थोड़ा सा बस आपको ये कॉन्सेप्ट समझना। उसके बाद अगर हम कॉल साइड की तरफ आते हैं तो यहाँ पे क्या होगा, call strike price plus premium paid 90 plus 70 that means to 160, यानी 16,660 ये हमारा ब्रेक इवन पॉइंट बन जाएगा। तो यहाँ पे हमें प्रॉफिट कब होगा, अगर मार्केट 15,930 से नीचे जाएगा या नहीं तो 16,660 से ऊपर आएगा तभी हमें प्रॉफिट होगा। हम एक्सपायरी लेवल के बेसिस पे बात कर रहे हैं। लेकिन अगर मार्केट में वॉलेटिलिटी है और अगर मार्केट आपका सिंगल डे, जिस दिन आपने पोजीशंस बनाया वहां से अगर ये आपका 150 से 200 पॉइंट का मूवमेंट दिखा दिया, जैसा कि आजकल हमें देखने को मिल रहा है, तो ये आपको इंट्राडे लेवल के बेसिस पे भी अच्छा खासा प्रॉफिट दे सकता है। लेकिन अगर हम एक्सपायरी लेवल के बेसिस पे बात करें तो मार्केट अगर आपका इस रेंज के बीच में रह गया 15,930 से लेके 16,660, इस रेंज के बीच में अगर ये ट्रेड करता रह गया तो आपको क्या होगा, यहाँ पे आपको नुकसान उठाना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा गैदरिंग लग रहा होगा, लेकिन आपको बस कॉन्सेप्ट समझना है कि जो रेंज हमने लिया उस रेंज से बाहर निकलना चाहिए। बाहर चाहे नीचे या अप साइड जाए हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन उस रेंज से निकलना चाहिए। मेरा hedging strategy है, कहीं भी जाना चाहिए, चाहे नीचे जाए चाहे ऊपर जाए। इसलिए मैंने बोला कि यहाँ पे वॉलेटिलिटी होना जरूरी है और सिंगल डे मार्केट आपका 150 पॉइंट से ज़्यादा का अपसाइड मूव दिखाना चाहिए। 150 से कम अगर अपसाइड मूव दिखाएगा तो आपको प्रॉफिट ज़्यादा नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपको एक एग्जाम्पल ही बता देता हूँ। सेम चीज़ को अगर हम उठाएं तो अभी देख सकते हैं, अभी आपका प्रीमियम कितना है, 16,500 पे 90 है और 100 पे लगभग आपका 73 करीब है और मार्केट अभी आपका 17,400 करीब है, यानी दोनों का जो प्रीमियम ऐड करके है वो आपका है 160 करीब। लेकिन जब मार्केट आपका 16,200 के आसपास था तो इन दोनों का प्रीमियम कितना था, इन दोनों का प्रीमियम था लगभग आपका 145 से 150 के करीब, यानी सिंगल डे इंट्राडे लेवल के बेसिस पे आपको कितना मिल गया, लगभग आपको 10 से 15 पॉइंट का प्रॉफिट मिल गया। वो भी आपका फुल्ली प्रोटेक्टेड कॉल है जहां पे लॉसेस के चांसेस कम है। हमें इसी तरह का मार्केट का इंतजार है और इसी तरह का मार्केट के लिए सूटेबल स्ट्रेटजी है। जब मार्केट आपका रेंज बाउंड हो जाएगा तब ये स्ट्रेटजी काम नहीं करेगा।
तो देख सकते हैं अगर आपने यहाँ पे ये स्ट्रेटजी अप्लाई किया होता जब मार्केट यहाँ पे था तो ये आपको अच्छा खासा प्रॉफिट बना के दे सकता है। चलिए इसके पे ऑफ चार्ट को देखते हैं और वहां पे हम और डिटेल समझने की कोशिश करते हैं। साथ ही साथ इसका प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन कब करना उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले हम उसी के ऊपर बात कर लेते हैं, फिर हम आपको पे ऑफ चार्ट पे लेके आएंगे। तो इसके लिए हम निफ्टी के चार्ट पे चलते हैं। तो यहाँ पे जो हम hedging strategy बात करें लॉन्ग स्ट्रैंगल, उसके इंप्लीमेंटेशन के ऊपर बात करना चाहेंगे, यानी इसका प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन के ऊपर बात करना चाहेंगे। और यही इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि आपको मोस्टली लोग नहीं बताते हैं, सिर्फ स्ट्रेटजी का थ्योरी बता देते हैं। ये चीज़ बहुत ज़रूरी है और यही चीज़ आपको प्रॉफिट बना के देगा कि ये स्ट्रेटजी का हमने इंप्लीमेंट कहाँ पे करना है। तो देखिए अब मार्केट आपका एक रेंज पकड़ा, मार्केट वोलेटाइल है उसके बावजूद भी एक रेंज पकड़ा। अपर रेंज क्या देख सकते हैं, ये हमारा अपर रेंज है और ये हमारा लोअर रेंज है। कितने दिनों से है? One two three four five six seven eight nine ten eleven, लगभग आपका इलेवन ट्रेडिंग सेशन से मार्केट एक रेंज के बीच में ट्रेड कर रहा है। लोअर रेंज क्या है? लोअर रेंज है हमारा लगभग फिफ्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड से एट हंड्रेड करीब, ये हमारा लोअर रेंज है। और अपर रेंज क्या है? अपर रेंज है हमारा सिक्सटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड करीब। बार बार सिक्सटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड से आ रहा, मार्केट नीचे आ रहा और यहाँ से मार्केट ऊपर जा रहा। तो ये स्ट्रेटजी का इंप्लीमेंटेशन कहाँ पे करना है? इस स्ट्रेटजी का इंप्लीमेंटेशन करना आपको सपोर्ट लेवल के पास, यानी आपको यहाँ पे इंप्लीमेंटेशन करना। अगर मार्केट यहाँ पे आता है और यहाँ से रिवर्सल दिखाता है या फिर यहाँ से ब्रेकआउट दिखाता है तो यहाँ पे इंप्लीमेंटेशन करना, यानी इसके पास आएगा तो आइदर और नीचे जाएगा या और ऊपर जाएगा, तो वहाँ पे आप इंप्लीमेंटेशन कर सकते हैं, वहाँ पे आपको प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। अदरवाइज अगर मार्केट आपका यहाँ पे है, यहाँ से अगर ब्रेकआउट दिया तो 200-300 पॉइंट का और अपसाइड मूव दिखाएगा, अगर ब्रेकआउट नहीं दिया तो वापस से क्या होगा, वापस से नीचे आता हुआ दिखेगा। तो आपको इसका इंप्लीमेंटेशन आइदर सपोर्ट लेवल के पास कीजिए या फिर रेसिस्टेंस लेवल के पास कीजिए। इसके बीच में अगर रहता है तो फिर आपको ज़्यादा मोमेंटम देखने को नहीं मिल सकता है। सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल के पास से मोमेंटम ज़्यादा हमें देखने को मिलता है और मोस्टली लोग क्या करते हैं, सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल का इंतजार करते हैं। तो अगर आपको इस स्ट्रेटजी का इंप्लीमेंटेशन करना है तो कहाँ पे करना है, क्लियरिटी के साथ समझ में आ गया। और ये चीज़ आपको कोई नहीं बताएगा, सारे लोग लॉन्ग स्ट्रैंगल के बारे में पे ऑफ चार्ट पे फोकस करेंगे, लेकिन इस पे फोकस करना है और यही आपको प्रॉफिट बना के देगा, पे ऑफ चार्ट आपको प्रॉफिट बना के नहीं देगा। तो चलिए अब हम पे ऑफ चार्ट को भी समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे अब हम पे ऑफ चार्ट पे आ गए। पे ऑफ चार्ट पे आने से पहले यहाँ पे हमने क्या किया, यहाँ पे हमने 16,100 के पुट ऑप्शंस को बाई किया है 26 मई वाला एक्सपायरी में, और उसका प्रीमियम कितना लगभग 71 रुपीस करीब प्रीमियम है, इसको हमने बाई किया। एट द सेम टाइम हम यहाँ पे ओटीएम कॉल ऑप्शंस को भी बाई कर रहे हैं 16,500, जिसका प्रीमियम है आपका 93 के करीब। देख सकते हैं दोनों की एक एक क्वांटिटी को बाई किया, दोनों आपका ओटीएम, ये पुट ऑप्शंस है, ये ओटीएम आपका कॉल ऑप्शंस है। और इसके बाद यहाँ पे हमें मार्जिन कितना लग रहा है, मैंने बोला था ये hedging strategy जहाँ पे आपको मार्जिन बहुत कम लगेगा, आप 10,000 से भी कम मार्जिन में ट्रेड कर सकते हैं। देख सकते हैं मार्जिन हमारा है eight thousand two hundred sixty rupees करीब। और यहाँ पे मैक्सिमम प्रॉफिट अनडिफाइन है, that means to maximum profit unlimited है। और मैक्सिमम लॉस कितना है, जितना आपने प्रीमियम पे किया है वही आपका मैक्सिमम लॉस है, यानी मैक्सिमम लॉस यहाँ पे आपका 100% भी हो सकता है। तो ये चीज़ आपने यहाँ पे देख लिया। अब यहाँ पे हमें रेंज मिल रहा है 15,935, जो कि मैंने आपको पहले ही बताया था। यानी मार्केट अगर आपका 15,935 से नीचे जाता है तो यहाँ पे मुझे प्रॉफिट मिलेगा, और अगर 16,665 ये भी हमारा रेंज दिया, इससे अगर ऊपर आता है तो हमें प्रॉफिट मिलेगा। अगर इस रेंज के बीच में मार्केट मूव करता है तो मुझे क्या होगा, ये पूरा का पूरा कैपिटल मुझे यहाँ पे लॉस हो सकता है। इसलिए इस स्ट्रेटजी का इस्तेमाल कब करना है, इस स्ट्रेटजी का इस्तेमाल करना है जब मार्केट आपका वॉलेटाइल हो, यानी जब यहाँ पे हमें विक्स एटलीस्ट आपको 22 से एबव देखने को मिले, जब विक्स आपका 22 से एबव हो तभी आपको ये स्ट्रेटजी इस्तेमाल करना, लॉन्ग स्ट्रैंगल स्ट्रेटजी इस्तेमाल करना है। क्लियरिटी के साथ समझ में आ गया। यहाँ पे आपको विक्स भी चेक कर लेना, 22 से एबव होना चाहिए, वही दिखाता है कि मार्केट वॉलेटिलिटी यहाँ पे हमें कितना देखने को मिलेगा। उसके बाद आप यहाँ पे पे ऑफ चार्ट देख सकते हैं, ये रेंज है, इस रेंज में आपको क्या होगा, इस रेंज में आपको नुकसान होगा। अगर मार्केट इस रेंज में क्या देता है, एक्सपायरी देता है या फिर एक्सपायर होता है, तो आपको यहाँ पे नुकसान उठाना पड़ सकता है। लेकिन अगर मार्केट आपका इस रेंज से बाहर निकला, तो यहाँ पे हम एक्सपायरी डे के बेसिस पे बात करें, इंट्राडे के ऊपर इसके बाद बात करेंगे। तो अगर इस रेंज से बाहर मार्केट निकलता है तो मुझे क्या होगा, प्रॉफिट होगा, या फिर इस रेंज से नीचे जाता है तो भी यहाँ पे मुझे क्या होगा, प्रॉफिट होगा। यानी मार्केट में जब वॉलेटिलिटी आएगा तो हमें प्रॉफिट देगा, अगर मार्केट में वॉलेटिलिटी नहीं आता है तो हमें प्रॉफिट नहीं देगा। इसलिए मैंने बोला कि वॉलेटाइल मार्केट जो अभी आपका बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल मार्केट, ऐसे सिचुएशन में आपको ये स्ट्रेटजी इस्तेमाल करना है, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं मार्केट ने जो अभी रेंज भी बनाया है वो रेंज अच्छा खासा बनाया है, 15,700 से लेके 16,400, यानी लगभग आपका 700 पॉइंट्स का रेंज बनाया है। तो यहाँ पे मुझे प्रॉफिट कब मिलेगा, करंट मार्केट प्राइस से अगर मार्केट आपका लगभग 300 पॉइंट ऊपर जाता है या नहीं तो नीचे अगर ये आपका लगभग 450 पॉइंट नीचे आता है तो मुझे प्रॉफिट देगा। अगर ये आपका ऊपर 300 पॉइंट ज़्यादा नहीं जा पाता या फिर नीचे 450 पॉइंट से नीचे नहीं जा पाता तो मुझे नुकसान होगा। लेकिन मार्केट ने जो रेंज बनाया लगभग 700 पॉइंट का रेंज बनाया, तो ये दोनों प्राइस आने के चांसेस ज़्यादा है, यानी नीचे में 450 पॉइंट और ऊपर में 300 पॉइंट का मूवमेंट देखने को मिल सकता है। लेकिन ये कब मिलेगा, जब यहाँ पे हम रेसिस्टेंस लेवल या फिर सपोर्ट लेवल के पास क्या बनाएंगे, अपना पोजीशंस बनाएंगे, तभी यहाँ पे मुझे ये प्रॉफिट देता हुआ दिख सकता है। इसलिए इसका इंप्लीमेंटेशन कब करना, रेजिस्टेंस लेवल या सपोर्ट लेवल के पास मार्केट हो तब करना। और सबसे इंपॉर्टेंट है कि मार्केट वॉलेटाइल हो तभी प्रॉफिट देगा। वॉलेटिलिटी कैसे चेक कर सकते हैं, विक्स चेक कर सकते हैं। मैंने ऑलरेडी बताया कि विक्स आपका कहाँ होना चाहिए, विक्स आपका एबव 22 होना चाहिए, तभी आप ये सारा कुछ इंप्लीमेंट कर सकते हैं। और अगर इसके बीच में मार्केट रहता है तो यहाँ पे आपको नुकसान कितना होगा ऑलरेडी बता दिया, eight thousand two hundred sixty rupees का। ये क्लियरिटी आपके साथ आपको समझ में आ गया। अब अगले वीडियो में हम क्या बात करेंगे कि अगर आपको लगता है कि मार्केट इसी रेंज में मूव करेगा तो आपको कौन सा स्ट्रेटजी इस्तेमाल करना जिसमें आपको इस पार्टिकुलर रेंज में ही प्रॉफिट हो, क्योंकि अगर आपको लगता है कि मार्केट इसी रेंज में मूव करेगा तो उसके लिए भी हमारा एक hedging strategy है जो कि आपको इस रेंज में प्रॉफिट बना के देगा। यानी मार्केट इसके और इसके बीच में कहीं पे भी मूव करता हुआ दिखे तो आपको प्रॉफिट होगा, और इससे बाहर निकला तो मुझे यहाँ पे नुकसान होगा। उस स्ट्रेटजी के ऊपर हम अगले वीडियो में बात करेंगे और हम रेगुलर बेसिस पे यहाँ पे हम hedging strategy के ऊपर बात करते रहेंगे। और अभी हम यहाँ पे जो रेडीमेड hedging strategy है उसके ऊपर बात करने जा रहे हैं, और उसके बाद हम आपको ये भी बताएंगे कि हमारा जो पर्सनल hedging strategy जो हमने बनाया है उसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपको ये सब जो hedging strategy वो समझना पड़ेगा, क्योंकि बहुत बार हमने इसी के दो तीन को एक साथ ज्वाइन किया है या फिर इसी में थोड़ा बहुत मॉडिफाई किया, थोड़ा बहुत चेंजेस किया है। तो वो hedging strategy समझने से पहले आपको ये सब समझना पड़ेगा, इसलिए हम इसके ऊपर बात करें, फिर हम फाइनल अपना जो hedging strategy हमने बनाया उसके बेसिस पे हम बात करेंगे। सो that's all friends, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।